हेलो नमस्कार आप देख रहे हैं वर्ल्ड रिपोर्ट इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जुर रहे हैं बता दे तमाम जो साइंखिकिक स्वेंग सेबक जो हैं लगतार कार्मुक्त होकर के अपने घर पर बैठे हुए हैं उन सभी को लेकर के बड़ी खबर आ रही है जैसा कि हमने आप लोगों को बताया था कि आप लोग के काम को करवाने को लेकर तमाम बिभागों का दोड़ा करेंगे साथ ही आप लोगों को बताते चले कि तमाम बिभागों के सासा समानी परसासन बिभाग जहां पे तमाम जो बिभागों के करमचारियों का डाटा रहता है वहां पर हम उनकी अधिकारी से बात करने के लिए आजाट हो जाये हुए थे और उनसे मिलकर उनको पत्र सौपने का काम किये हैं साथी उनसे तमाम बिभागों का ब्यवरा भी लिये हैं साथी उन्होंने बताया कि तमाम बिभागों का काम अपने अस्तर से चल रहा है साथी आपको चाहेंगे कि साइख्यकिक स्वेंग सेवकों को ले करके भी जो है कहीं-َّकहीं सक्रिये जो है बिभाग होता दिख रहा है जैसा कि मैंने आप लोग को पहले भी बताया है कि बिभागों के दώρα जो है रिक्वार्मेंट भेजी गई है जो समानी पर जासन बिभाग के अधीन है औ वादों पर खरे उतरने को लेकर के जो काम करना है वो मैन है और आपको बता दे कि बिधान सभा चुनाब भी नजदिक है उसको पहले चाहते हैं कि आप लोग का काम हो जाए जिसको लेकर के तमाम विभाव का दोरा हमने सुरू कर दिया है जैसे ही हमको पता चला कि करपूरी स सरकार से 75,000 मानता प्राप साइंकिक स्वेंग सेबकों का रिकॉर्ड मांगा था आपको बताना चाहेंगे कि जो की सरकार अभी तक उनको पेस नहीं कर पाई है मामला तो बहुत दिनों का है लेकिन सरकार पेस नहीं कर पाई जिसको लेकर के आप लोगों का बेवरा नहीं सौपी जिसका मनसा यही साफ किलियर दिखाई पड़ता है लेकिन अब जाकर कि जब विवाग के दोरा जो लगाता requirement आप लोगों की भेजी जा रही है तो उसके हिसाब से आपको बताना चाहेंगे कि कैबिनेट में आप लोगों का पैनल रद हुआ था, कैबिनेट से अगर आप लोगों का पैनल रद हुआ है, तो कैबिनेट से ही आप लोगों का पैनल रिसॉल्ट भी होगा, इसको लेकर के भी हम आपको बता देना चाहते हैं, कि मुखमंत्री मोहदय आप लोगों की जो फाइल है जो आप लोगों की पैनल है नए सीरे से जो है उन पर जो है उनको जो लागू जो करेंगे तो वो कैबिनेट से ही लागू होंगे इस चीज़ को भी आप लोग जान लीजिए और देखिए ऐसे में एक बड़ा सवाल उठत बताना चाहते हैं इसको जो है एक्चेन के माध्यम से किया जाएगा आपको बताना चाहेंगे कि सचिवाले से जो निकल करके फाइल आती है वो जीएडी में जाती है यानि की जनरल एडिमिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट में अब वहां से फाइल निकल करके जो है CMO आती है इसके बाद उसे प्रधान सचीव कैमिनेट में प्रस्तावित करते हैं जहाँ पर तमाम विभाओं के मंत्री गन मौजूद होते हैं वहाँ पर आप लोग के फाइलों पर पर सुनवाई होती है इसके बाद लगता है जिस परकार से उसे महर लगा करके काम आगे बढ़ाया जा होगा तब ही जाकर कि आप लोगों को जो है इसका सुनिशित जल्द से जल्द इसका प्रकिरिया पूर्णता कंप्लीट होंगे लेकिन यहाँ पर आप तमाम साइगिक स्वोइंग सेवों को एक बात बताना चाहते हैं कि आप लोगों को लेकर के सरकार का मंसा है कि आप को मेरे हमको जब विभाग से बात हुई तो हमको पता चला कि जो है कहीन कहीं सरकार की मंसा है लेकिन सरकार इस पर जो है कब तक जो है इसका रिसॉल्व करने को लेकर के काम करेगी क्योंकि विभागी आस्तर से भी काम को कहीन कहीन अस्थगित कर दिया गया है लोग सभा उन सभी को चुनावी डूटी में लगाया गया है चुनावी डूटी से पहले उन सभी का परसिछन होना है तो इसलिए उन सभी को जो है अपने आस्तर से जो है जो निर्वाचन आयोग है उन्होंने उन सभी का डूटी जो है ततकाल की डाटा फिडिंग को लेकर के जो है निक उनको आप लोगों ने डिप्टी सीयम को भी लगातार पतर सौपने का काम हुआ, साथी आप लोगों ने रोजगार देने की गुहार लगाई, संके सदस्तों का कहना है कि पातरता पडिक्षा लेकर बहाली की गई, इसके बाद पैनल रद कर दिया गया, हम लोगों ने हर जग आधन आर्थिक गन्ना जनगन्ना वर्सा पात आधी आकडो का संगरित करने के लिए की गई थी, मगर छटी आर्थिक गन्ना खत्म होते ही, बिहार सरकार ने इनके पैनल को ही रद कर दिया, तब से लेकर अब तक लोग बेरोजगार हैं, लेकिन आपको बताना चाहेंगे कि नौकरी के इंतजार में है, परिवार की आर्थिक स्थिती जरजर हो चुकी है, इस वात को हम नहीं वलकि पूरा बिहार समझता है, साथ ही आपको बता दे कि सरकार भी समझती है, जो NDA की सरकार एक तरफ बेरोजगारी मिटाने की बात करती है, दूसरे तरफ जो रोजगार में थे, उनको भी बेरोजगार करने को लेकर के काम की, जिसको लेकर के लगातार आप लोग के हितों से फायल और सिल्फे स्थेडी के माध्यम से हमने पतर तयार किया है, क्योंकि मुझे सब पता है, सांखिकि स्थेंग सबक के बारे में मुझे सब कुश पता है, और विसेस अभी सारे मंतरों का परजेंट को दिर्ली में अपनी मीटिंग कर रहे हैं जैसा कि वह आने वाले थे तो हम आपको जबाएव हमने खबर के माधिम से दिखाया भी कि तमाम जो भारत के जो मंत्री थे केंद्रिय मंत्री थे वो भी मौझूद थे लगातार बिहार के जो दोनों डिप्टी सीम थे वो भी मौझूद थे और सभी के सामने आप लोग के हितों में हमने वहां से कब्रेज करना दिखाया क्योंकि देखिए बिभागी अस्तर से काम अब होने से जो है सरकार ही अब कुछ कर सकती है जिसको लेकर के विभागी अस्तर से भी काम जरूरी है और सरकार के हीतों से भी काम जरूरी है जिसको लेकर के लगातार अपने हीतों से हम मेहनत करना सुरू कर दिये हैं क्योंकि सांखिकिक स्वेंग सेवकों का न्यूद जो है कोई चेनल नहीं चलाता है इसलिए नहीं चलाता है क्यूंकि उन से उसको TRP नहीं मिलता है लेकिन हमें TRP से ज़वरत नहीं है हमें सिर्फ सम्था कर्मचाटी जो इतने दिनों से लाचार हो करके करकें और अपने कोई काम भी आप लोग नहीं कर सकते हैं जिसको ले कर के आप लोग की यही आसदा है कि सरकार जल सजल हम लोगों का कही न कहीं Kash रिजॉल्व कर दे पेनल को जिससे हम लोग अपने कार पर वापसी कर पाई और हम लोग का जो गुजर बसे रहा है वो अच्छे तरीके से चल सके रोज मररा की जिन्दगी से जो आप लोग दूज रहा है उससे आप लोग को निजात मिल सके तो तमाम जो चीजे हैं उसको लेकर के लगातार जो है हम रिसर्च करके अपना अस्तर से फाइल बना लिए हैं और तमाम जगों पर सौपने का हमने कारवाई शुरू कर दिया जैसा कि आप लोग अभी हमारे हाथ में फाइल भी देख रहा हैं तो लगातार आप लोग बने रहे और इस चिंता को आप लोग दूर कर दे कि आप लोगों का काम नहीं ह होगा इस चिंता से आप लोग लगातार दूर हो जाईए लगातार आप तमाम सायंकिक स्वेंग सवक भाई से एक ही निवेदन है कि आप लोग लगातार जो है अपने अस्तर से निश्चिंत हो करके रहे आप लोगों के हितों में एलान होगा और जल्दी कैबिनेट से आप वोल्ड रिपोर्ट